अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज उसे जाकर देखिए आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आएंगू 5 साड़ी आउटफिट आइडियाज ये बहुत ही ट्रेंडी एंड क्लासिक साड़िया है और ये इसली किसी के भी वाडरोब में इसली अवेलिबल मिल चाहेंगी तो फ्रेंज मेरी जो फर्स साड़ी है वो है बहुत ही ब्यूटफुल सी हाफ एन हाफ साड़ी जो की है पिंक, ब्लू एन क्रीम कलर में ये ऐसी साड़ियां है जो हर किसी के पास साड़ियां खोती हैं फ्रेंच इसमें है बहुत ही ब्यूटफुल सा गोलडन कलर का पॉर्डर जिसमें बहुत ही beautiful सी embroidery की गई है and mirror work भी है friends ये साड़ी heavy थी तो मैंने इसके साथ team up किये है heavy earrings and neck area को मैंने simple ही रखा है because अगर heavy earrings है तो I don't think so कि neck पे heavy necklace की जरूरत है इसके साथ मैंने बनाया है juda and मुझे तो ये look अच्छा लग रहा है चलिए आप भी देखकर बताईए कि कैसा है friends आप बात करते हैं हमारे look number second जिसमें मैंने team up की है silk sadi friends silk sadi सुपो से ही हमारे देश में काफ़ी friend में रही है and silk sadi बहुत ही beautiful लगती है किसी भी ladies में को ये बहुत ही graceful look देती है तो friends यहाँ पर मैंने team up किया है silk sadi green color की silk sadi को matching blouse के साथ and इसके साथ मैंने carry किये है golden studs and जो overall मेरा look है वो काफ़ी simple sober सा है and I think आपको भी ये look पसंद आएगा तो चलिए देखते हूँ friends अब पढ़ते हैं हमारे look number 3 की तरब जिसमें मैंने team up की है बांधनी sadi बांधनी sadi friends बहुत ही जादा traditional look देती है किसी भी person को and यहां पर मैंने simple सी बांधनी sadi को team up किया है multi-color blouse के साथ and जो मेरा look है उसमें मैंने बनाई है poni tell and जो make-up भी है वो भी simple सा है simple से मैंने earrings इसमें wear किये है and आप भी इस तरह का look ज़रूर try कर सकते है because बांधनी sadi बहुत ही जादा traditional look देती है तो ज़री देखते हैं friends अब बात करते हैं मेरे look number 4 की जिसमें मैंने carry की है अपनी मम्मी की sadi and जब भी कोई बेटी अपनी मम्मी की sadi पहनती है तो उससे एक बहुत ही emotional connect जुड़ा हुआ होता है and friends जहां तक मेरी बात की जाए तो मैं बहुत ही जादा emotional connected हूँ अपनी मम्मी की sadi के साथ because my mother is not alive and जब भी मैं अपनी मम्मी की sadi पहनती हूँ तो मुझे उसमें से अपनी मम्मी की खुश्बू आती है and मैं अपनी मदर को महसूस कर पाती हूँ तो friends आज भी मैंने इस look में अपनी मम्मी की sadi team up की है जिसे मैंने carry किया है silver जुमके के साथ इसमें मेरा जो look है वो भी totally different है and friends मेरी मम्मी जो थी वो बहुत ही simple sadi पहना करती थी and इससे लिए इस sadi को enhance करने के लिए मैंने इसमें maroon color की border attach की है जिससे ये sadi की beauty और भी जादा बढ़ गई है and मुझे बहुत ही अच्छा लगा है ये look आप भी देखकर बताईए कि कैसा है as अब बढ़ते हमारे look number 5 की तरफ जिसमें मैंने carry की है red color की beautiful embroidered sadi जिसमें बहुत ही beautiful सी traditional multi color embroidery की गई है बीच बीच में mirror work भी है and friends इस sadi का जो plus point है वह यहां है कि यह इतनी light weight है इसमें इतनी heavy embroidery है फिर भी ये पहनने पे बहुत ही जादा light weight है और ये बहुत ही जादा beautiful लगती है इससे मैंने pair किया है matching earrings and matching necklace के साब and my look totally done हो चुका है तो चलिए आप भी देख लीजिए so friends यही था मेरा आज का वीडियो and I hope आपको मेरे जितने भी ideas थे वो पसंद आए होगे especially आप भी अपनी mother की side को different way में जरूर stylize करेंगे और राखी के दिन लगेंगे बहुत ही जादा beautiful so friends अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आए तो इससे जादा से जादा like करें share करें मेरे channel को subscribe करें and bell icon को दबाना बिल्कुल भी न भूलिए till then keep watching be happy take care and bye